हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rama Sir में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं अगस्त माह की टॉप टेन वैकेंसीज़ के बारे में। जी हाँ, tenth pass, twelfth pass, graduate के एक लाख से अधिक अधिक पदों पर अगस्त के फर्स्ट वीक में फॉर्म भरा जाना है। सरकारी नौकरी का फॉर्म है, इसके रिलेटेड संपूर्ण जानकारी आप तक प्रोवाइड करवाएंगे, इसलिए आप लोग चैनल के एंड तक बने रहें। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rama Sir में। तो डिस्कस करते हैं अगस्त की टॉप टेन वैकेंसीज़ के बारे में। जिन वैकेंसी का डिस्कस हम आज इस वीडियो में करने वाले हैं उसका अप्लाई करने का लिंक और उसका फुल डिटेल्स वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से जाकर के अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप सीरियल वाइज फर्स्ट से लेकर के टेंथ तक की वैकेंसीज़ का वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप अप्लाई कर सकते हैं और संपूर्ण वीडियो की जानकारी को भी देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की पहली वीडियो। पहली वीडियो है Indo Tibetan border police force, माफ़ करें, पहली वैकेंसी है Indo Tibetan border police force ITBP के कांस्टेबल में बार्बर, सफाई कर्मचारी और गार्डनर के नए पद के बारे में। जी हाँ, इसका भी डिस्कशन हमने पिछली वीडियो में कर लिया था। अगर ये वैकेंसी का वीडियो आपने संपूर्ण नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा उस उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहां से देख करके आप इस वीडियो के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। फिर भी हम इसके शॉर्ट डिटेल्स ऑफ नोटिफिकेशन का डिस्कस थोड़ा सा इसमें वीडियो में कर देते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लें हम तो इसका जो इंपॉर्टेंट डेट्स है वह 28 जुलाई 2024 से फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हुआ है और 26 जुलाई 2024, माफ़ करें, 26 अगस्त 2024 तक इसका फॉर्म फिलअप होना है। जी हाँ, 26 अगस्त 2024 तक आप इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और उसी दिन फीस पेमेंट के लिए भी लास्ट डेट निर्धारित किया गया है। इसके अलावा एडमिट कार्ड और रिजल्ट से रिलेटेड जानकारी के लिए आप चैनल पर बने रहें। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है, जबकि एससी, एसटी और दिव्यांग कैंडिडेट्स के लिए किसी भी प्रकार का कोई शुल्क देय नहीं है। महिला वर्ग के किसी भी कैटेगरी की महिला हो, चाहे वह जनरल हो, ओबीसी हो, एससी हो, ईडब्ल्यूएस हो, एक्स सर्विसमैन हो, एसटी हो, दिव्यांग हो, कोई भी हो, उनके लिए किसी भी प्रकार का कोई शुल्क देय नहीं है। आईटीबीपी कांस्टेबल, बार्बर, सफाई कर्मचारी, गार्डनर नोटिफिकेशन 2024 से रिलेटेड अधिक जानकारी के लिए फिर से मैं आपको क्लियर करा दूं कि इसका फुल वीडियो इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, वहां से आप संपर्क करके देख सकते हैं। अब दूसरी बड़ी वैकेंसी की बात करें तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, जी हाँ, आईओसीएल की वैकेंसी है, जिसमें non executive various post recruitment 2024 का नोटिफिकेशन जारी हुआ है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की नई वैकेंसी के संपूर्ण डिटेल्स के लिए भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा लिंक, वहां से जाकर के आप इस वैकेंसी के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। फिर भी शॉर्ट डिटेल्स ऑफ नोटिफिकेशन का डिस्कस आज की इस वीडियो में हम आपको करा देते हैं। तो चलिए सबसे पहले आपका इंपॉर्टेंट डेट्स क्लियर करवा देते हैं। जो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की वैकेंसी है उसमें इंपॉर्टेंट डेट्स का डिस्कस करें तो इसका एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है वो बाईस जुलाई 2024 से प्रारंभ हुआ था और 21 अगस्त 2024 तक इसका फॉर्म फिलअप होना है। जी हाँ, 21 अगस्त 2024 तक इसका फॉर्म फिलअप होना है।
एग्ज़ाम फ़ीस की बात करें तो इक्कीस अगस्त 2024 तक ही इसका एग्ज़ाम फ़ीस पेमेंट होना है। एग्ज़ाम डेट की बात करें तो सितंबर 2024, सितंबर 2024 में इसका एग्ज़ाम होना सुनिश्चित हुआ है। एडमिट कार्ड 10 नौ 2024 से आपके पास अवेलेबल हो जाएगा। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें दोस्तों तो तीन सौ रुपये शुल्क जनरल, ओबीसी और इकोनॉमिक वीक सेक्शंस के लिए रखा गया है, जबकि एस सी, एस टी और दिव्यांग कैंडिडेट्स के लिए कोई शुल्क देय नहीं है। उम्र सीमा की बात कर लें तो 18 वर्ष से लेकर के 26 वर्ष आयु के लोग इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट पर जो विभिन्न प्रकार के नोटिफिकेशन जारी हुए हैं उनके बारे में हम आपको जानकारी दे रहे थे, जिसमें 18 से 26 वर्ष आयु सीमा रखी गई है। बढ़ते हैं आज की तीसरी बड़ी वैकेंसीज के बारे में दिखा देते हैं आपको जानकारी। उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन में अर्थात यूकेपीएससी में लेक्चरर government पॉलिटेक्निक में, government पॉलिटेक्निक में लेक्चरर के रिक्रूटमेंट के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसका नोटिफिकेशन नंबर है UKPSC A one oblique D R S three oblique two thousand twenty four. इसकी भी वीडियो बना करके हमने आपको संपूर्ण जानकारी प्रोवाइड करवा दिया था। अगर आपने वह वीडियो हमारा नहीं देखा है तो उसको तीसरे नंबर पर आपका वैकेंसी डिटेल्स वहां पर मिल जाएगा, आप जा करके देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो एप्लीकेशन जो हमारा स्टार्ट हो रहा है वह तेईस जुलाई 2024 से स्टार्ट हुआ था और 12 अगस्त 2024 इसके लिए लास्ट डेट निर्धारित किया गया है। जी हाँ, 12 अगस्त 2024 लास्ट डेट निर्धारित किया गया है। उसी दिन आप फीस पेमेंट भी कर सकते हैं। करेक्शन डेट की बात करें तो 18 से 27 अगस्त 2024 के बीच में आप करेक्शन कर सकते हैं। एग्जाम डेट अभी क्लियर नहीं आया है, शेड्यूल के अकॉर्डिंग एग्जाम होगा। जैसे एग्जाम डेट क्लियर आएगा एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएगा। एडमिट कार्ड रिलीज होते ही हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे। इसलिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी मैं इसका वीडियो अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। एप्लीकेशन फ़ीस के लिए भी मैंने आपको संपूर्ण जानकारी प्रोवाइड कर करा दिया था। आप देख सकते हैं एक सौ बहत्तर रुपये तीस पैसे का शुल्क जनरल, ओबीसी और अदर के लिए है, बयासी रुपये का एस सी एस टी के लिए है और बाईस रुपये का दिव्यांग कैंडिडेट्स के लिए शुल्क निर्धारित किया गया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट बड़ी वैकेंसी के बारे में तो L I C housing finance limited. जी हाँ दोस्तों, L I C housing finance limited की जूनियर असिस्टेंट रिक्रूटमेंट 2024 की वीडियो को हमने भी अपलोड कर दिया था। इसका भी डिटेल्स हमने आपको शेयर कर दिया था। फिर भी आप इसके डिटेल्स के लिए ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करके संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। L I C H F L junior assistant exam 2024 के इंपॉर्टेंट डेट्स का ही डिस्कस हम आज की वीडियो में करने वाले हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स के अलावा हमने आपको फीस से लेकर संपूर्ण जानकारी प्रोवाइड करवा दिया था। तो इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो L I C housing finance limited की जो एप्लीकेशन स्टार्ट हो रही थी वह बाईस जुलाई दो, माफ़ करें, सत, पच्चीस जुलाई 2024 से इसका फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो चुका है और 14 अगस्त 2024 तक फॉर्म फिलअप होना है। जी हाँ, 14 अगस्त 2024 इसके लिए लास्ट डेट निर्धारित किया गया है।
उसी दिन रात्रि 12 बजे तक आप फीस पेमेंट भी कर सकते हैं। एग्ज़ाम डेट जो है सितंबर 2024 में होना सुनिश्चित हुआ है। जैसे ही एग्ज़ाम का कोई फिक्स डेट आएगा, एडमिट कार्ड अवेलेबल हो जाएगा। एडमिट कार्ड अवेलेबल होते ही हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे। इसमें एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो चाहे जनरल कैटेगरी के लोग हों, अदर बैकवर्ड क्लासेज हों, इकोनॉमिकल वीक सेक्शंस हों, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स या फिर फिजिकली हैंडीकैप्स के लिए भी आठ सौ रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है। शुल्क का भुगतान आप debit card, credit card, net banking, RuPay card, cash card, mobile wallet के माध्यम से कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगली बड़ी वैकेंसी के बारे में। तो इस वीडियो की पांचवी बड़ी वैकेंसी का नाम है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन अर्थात एसएससी के stenographer grade C and D recruitment 2024। Yes, पांचवी बड़ी वैकेंसी में स्टेनोग्राफर के ग्रेड सी और डी के लिए नए पदों का आगाज हुआ है। स्टेनो के इस वीडियो का भी डिस्कशन हमने पिछली वीडियो में कर लिया था, उसका भी वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो का भी डिस्क्रिप्शन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पाँचवें नंबर पर वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलते चलिए बढ़ते हैं, सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स का डिस्कस करते हैं। तो जो इसका एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ था वह 26 जुलाई 2024 से इसका फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो चुका था और 17 अगस्त 2024 को रात्रि 11 बजे तक आप ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और 18 अगस्त 2024 को रात्रि 12 बजे तक आप इसका फीस पेमेंट कर सकते हैं। <clears throat> करेक्शन डेट 27 से 28 अगस्त 2024 निर्धारित किया गया है, जबकि सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होना है। अक्टूबर नवंबर में इसका एग्जाम होगा। स्किल टेस्ट की बात करें तो शेड्यूल के अकॉर्डिंग इसका स्किल टेस्ट भी जारी हो जाएगा। जैसे ही स्किल टेस्ट एग्जाम डेट आएगा उसके लिए हम अलग से आपको वीडियो बना करके नोटिफाई करेंगे। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो जनरल, ओबीसी और इकोनॉमिक वीक सेक्शंस के लिए सौ रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है, जबकि एस सी, एस टी और अन्य कैटेगरी की महिलाओं के लिए, किसी भी कैटेगरी की महिला के लिए किसी प्रकार का कोई शुल्क देय नहीं है। लेकिन इसका फॉर्म भरते समय सावधानी रखें, क्योंकि पहली बार गलती करने पर दो सौ रुपये का चार्ज लगेगा, जबकि दूसरी गलती सुधारने पर पाँच सौ रुपये का करेक्शन चार्ज लगना है। इसलिए आप सावधानीपूर्वक इसका फॉर्म फिलअप करें। बढ़ते हैं छठवें बड़ी वैकेंसीज के बारे में। तो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड, जी हाँ, R R B railway junior engineer JE के पदों पर नया नोटिफिकेशन जारी हुआ था, जिसका नोटिफिकेशन नंबर है C E N zero three oblique two thousand twenty four. इसका भी वीडियो बना करके हमने रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड का भी वीडियो बना करके हमने आपको संपूर्ण जानकारी प्रोवाइड करवा दिया था। उस वीडियो को भी देखने के लिए आपको छठवें नंबर पर वीडियो का लिंक मिल जाएगा आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जाकर के आप देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स का डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। तो जो एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा था वह 30 जुलाई 2024 से फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो चुका है और 29 अगस्त 2024 अर्थात पूरे अगस्त तक इसका फॉर्म फिलअप होना है दोस्तों। आप इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। लास्ट डेट फीस पेमेंट के लिए कहें तो उनतीस अगस्त 2024 को रात्रि बारह बजे तक ही फीस पेमेंट का लास्ट डेट रखा गया है।
करेक्शन और मॉडिफिकेशंस की बात करें तो 30 अगस्त 2024 से लेकर के 8 नौ 2024 तक आप सितंबर दो, आठ सितंबर 2024 तक आप करेक्शन या मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। एग्जाम डेट की बात करें तो शेड्यूल के अकॉर्डिंग एग्जाम होना है। जैसे ही एडमिट कार्ड अवेलेबल होगा उसके लिए भी हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे, इसलिए चैनल पर सब्सक्राइब करें चैनल को और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लें। एप्लीकेशन फीस की बात करें जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है, जबकि अदर कैटेगरीज के लिए और महिला वर्ग के लिए दो सौ पचास रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है। अनरिजर्व कैटेगरी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का फीस रिफंड चार सौ होगा, जबकि एससी, एसटी और महिला कैंडिडेट का पूरा का पूरा पैसा वापस कर दिया जाएगा। बढ़ते हैं आज की सातवीं बड़ी वैकेंसीज के बारे में। तो National Bank for Agriculture and Rural Development अर्थात नाबार्ड की वैकेंसी है। नाबार्ड में assistant manager grade A recruitment का नया नोटिफिकेशन जारी हुआ था, जिसमें ग्रेड ए के पद हैं। इसका भी वीडियो बना करके हमने आपको संपूर्ण जानकारी प्रोवाइड करवा दिया था पिछली वीडियो बना करके। अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स क्लिक करें, वहाँ पर आपको सातवें नंबर पर इस वैकेंसी का रिकॉर्ड मिल, डिटेल्स मिल जाएगा, रिकॉर्ड मिल जाएगा, वहाँ से आप संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स का डिस्कशन कर लें तो जो नाबार्ड के असिस्टेंट मैनेजर ग्रेड ए की वैकेंसी है उसका एप्लीकेशन 27 जुलाई 2024 से फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो चुका है और 15 अगस्त 2024 तक आप इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। उसी दिन रात्रि 12 बजे तक आप फीस पेमेंट भी कर सकते हैं दोस्तों। फेज वन का एग्जाम डेट जो है वह एक नौ दो हज़ार चौबीस, एक सितंबर दो हज़ार चौबीस को इसका एग्जाम होने होना है। एडमिट कार्ड जैसे रिलीज़ होगा उसके लिए भी हम अलग से आपको वीडियो बना करके <coughs> सूचित कर देंगे। इसके अलावा दोस्तों जो एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लें, NABARD assistant manager grade A के एप्लीकेशन फ़ीस की बात, तो general, other backward class, economic weak section के लिए आठ सौ पचास रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है, जबकि एस सी, एस टी और फिजिकली हैंडीकैप्स के लिए यानी दिव्यांग कैंडिडेट्स के लिए एक सौ पचास रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है। शुल्क का भुगतान आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग मोड से भी कर सकते हैं। इसके अलावा एज से रिलेटेड जानकारी आप प्राप्त करना चाहते हैं, क्वालिफिकेशन की जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं दोस्तों, तो इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, वहां से आप विजिट करके ऑफिशियल वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं और संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आठवीं बड़ी वैकेंसी की बात करें तो join Indian air force Agnipath Vayu Agniveer scheme. जी हाँ, इंडियन एयरफोर्स ने अग्निवीर वायु के सिलेक्शन टेस्ट का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं, जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं, वे वायु इनटेक का फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, वहां से आप संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। पिछली वीडियो बना करके हमने इसकी जानकारी प्रोवाइड करवा दिया था। इंपॉर्टेंट डेट्स की भी जानकारी आपको थोड़ा-थोड़ा देते चल रहे हैं हम। तो जो इंपॉर्टेंट डेट्स है उसमें एप्लीकेशन जो स्टार्ट हो रहा था वह सात जुलाई 2024 से इसका फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो चुका है और दो तीन दिन का समय आपके पास लास्ट बचा हुआ है। चार अगस्त 2024 तक ही आप इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। एग्जाम डेट की बात करें तो दस, माफ़ करें, अट्ठारह दस दो हज़ार चौबीस को इसका एग्ज़ाम होना है। एडमिट कार्ड रिलीज़ होगा तो उसके लिए हम आपको अलग से नोटिफाई करेंगे। फीस पेमेंट के लिए भी चार अगस्त 2024 तक का ही समय दिया गया है। फीस की बात करें अगर हम तो आयु के लिए एप्लीकेशन फ़ीस है जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का पाँच सौ पचास रुपये का शुल्क, जबकि एससी एसटी के लिए भी पाँच सौ पचास रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है। शुल्क का भुगतान आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के माध्यम से भी कर सकते हैं। तो आठ वैकेंसी हो गई। अब हम डिस्कस करते हैं आज की नवी बड़ी वैकेंसी के बारे में। तो चलिए बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ और नवी बड़ी वैकेंसी आपको दिखा देते हैं। तो अगर नवी बड़ी वैकेंसी की बात करें दोस्तों तो आप देख सकते हैं Uttarakhand board of school education अर्थात यूबीएसई की वैकेंसी है। इसमें टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी U TET, Uttarakhand TET teacher eligibility test का ऑनलाइन फॉर्म है। जो कैंडिडेट इस टेट की तैयारी कर रहे हैं तो वे इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया वैकेंसी है, उत्तराखंड टेट का परीक्षा आप दे सकते हैं। जो सी टेट क्वालिफाइड हैं उन्हें चाहें तो स्टेट का दें या न दें, जो नहीं हैं वे भी दे सकते हैं उत्तराखंड टेट की परीक्षा को। इसका इंपॉर्टेंट डेट्स डिस्कस कर लें दोस्तों। तो एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है, हो चुका है तेईस सात दो हज़ार चौबीस से और सत्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस तक इसका रजिस्ट्रेशन होना है। सत्रह अगस्त 2024 तक रजिस्ट्रेशन करेंगे, लेकिन फीस पेमेंट के लिए आपको दो दिन अतिरिक्त समय दिया गया है। उन्नीस अगस्त 2024 तक आप फीस पेमेंट कर सकते हैं। 20 से 22 अगस्त 2024 तक करेक्शन कर सकते हैं। एग्जाम डेट 26 दस 2024 को होना सुनिश्चित हुआ है। एडमिट कार्ड, आंसर की और रिजल्ट डिक्लेरेशन जैसे ही होगा उसके लिए हम आपको अलग से नोटिफाई कर देंगे। इसके अलावा दोस्तों बात कर लें अगर हम एप्लीकेशन फ़ीस की, तो इसके लिए एक पेपर अगर आप सिंगल पेपर यानी कि प्राइमरी के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं सिंगल पेपर के लिए, तो जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए छः सौ रुपये, एस सी एस टी के लिए तीन सौ रुपये का शुल्क लगेगा, अदर स्टेट के लिए छः सौ शुल्क लगेगा। बोथ पेपर के लिए जूनियर और प्राइमरी दोनों के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए एक हज़ार रुपये, S C S T candidates के लिए पाँच सौ रुपये। किसी भी स्टेट दूसरे स्टेट से आप अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए एक हज़ार का शुल्क लगेगा, चाहे आप रिजर्व कैटेगरी के हों या ना हों। इसी प्रकार आज की बड़ी नवी वैकेंसी की बात करें अगर आप लोगों के सामने दोस्तों, तो आप नवी वैकेंसीज के बारे में भी जानकारी दे देंगे। लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में हमें कोई सुझाव देना चाहते हैं, सलाह देना चाहते हैं तो ज़रूर दें। हमें भी वीडियो इम्प्रूव करने में अच्छा लगेगा। आप लोगों का सलाह हमारे लिए सर्वोपरि है, ताकि हम किसी प्रकार की कोई मिस्टेक हो रही है वीडियो में, किसी प्रकार की असावधानियाँ बरती जा रही हैं तो उसके लिए हम सुधार कर सकें। तो चलिए बढ़ते हैं नवे बड़ी वैकेंसीज़ की तरफ। तो झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची, जी हाँ, झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची अर्थात जे टेट, जी है टेट की बात कर रहे हैं, दोनों टेट की वैकेंसीज लास्ट में हमने लगाया है। Jharkhand teacher eligibility test J H TET की बात करें तो इसका भी वीडियो बना करके हमने आपको संपूर्ण जानकारी प्रोवाइड करा दिया है। अगर आपने जे टेट का वीडियो नहीं देखा है तो आपको दसवें नंबर पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जा करके आप वीडियो देख सकते हैं, संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो जो इसका एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है दोस्तों वो तेईस जुलाई 2024 से इसका फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो चुका है और रजिस्ट्रेशन करने के लिए लास्ट डेट जो निर्धारित किया गया है वह 22 अगस्त 2024 इसके लिए लास्ट डेट निर्धारित किया गया है। <clears throat> उसी दिन रात्रि 12 बजे तक आज फीस पेमेंट भी आप कर सकते हैं।
Exam date schedule के अकॉर्डिंग जारी होगा। अभी एग्जाम के लिए कोई फिक्स डेट नहीं आई है। जैसे ही कोई फिक्स डेट आएगी एडमिट कार्ड अवेलेबल हो जाएगा। एडमिट कार्ड अवेलेबल होते ही आपको वीडियो के माध्यम से हम सूचित कर देंगे, इसलिए ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करके जरूर रखें। एग्जाम के बाद आंसर की और रिजल्ट डिक्लेरेशन होने पर भी हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित करते रहेंगे, इसलिए आप वीडियो के अंत तक बने रहें। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो सिंगल पेपर अगर आप देना चाहते हैं फॉर पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड, चाहे आप फर्स्ट पेपर सिंगल देना चाहें या सेकंड पेपर सिंगल देना है, तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए तेरह सौ रुपये यानी एक हज़ार तीन सौ रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है, जबकि एससी एसटी के लिए सात सौ रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है। अगर आप दोनों पेपर देना चाहते हैं, जूनियर और प्राइमरी दोनों का पेपर, तो आपके लिए जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस अदर स्टेट्स के लिए एक हज़ार पाँच सौ रुपये का शुल्क, जबकि एससी एसटी के लिए आठ सौ रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है। शुल्क का भुगतान आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के माध्यम से कर सकते हैं। इसके अलावा ऑफलाइन फीस मोड भी है, ऑफलाइन चालान के, ऑफलाइन के माध्यम से भी चालान बना करके भी आप फीस पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमने आज डिस्कस किया अगस्त माह के प्रथम सप्ताह तक भरे जाने वाले दस बड़े वैकेंसीज़ के बारे में। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेरी है, किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूज़न है, आपने वीडियो में पिछला नहीं देखा है, तो सीरियल वाइज हमने दसों वैकेंसीज़ का डिटेल्स आपको इस वीडियो में दे रखा है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां आपको संपूर्ण जानकारी प्रोवाइड करवाई गई है। एक एक करके दस की दसों वैकेंसीज़ का वीडियो हमने दिया हुआ है, वहां से आप देख के संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, या हर विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करें, वहां से भी आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। लेकिन अगर फिर भी आपके मन में कोई क्वेरी रह गई है, कोई सलाह या सुझाव देना चाहते हैं, तो आप वीडियो में कमेंट करके हमें दीजिए, आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक दोस्तों को शेयर करके उन्हें भी इसकी जानकारी दीजिए। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलेंगे आप सभी से एक नई वीडियो के साथ, एक नई वैकेंसी डिटेल्स के साथ। Till then, good bye, thank you.